तो हलो दोस्तो आज मैं चंद्रपूर के रास्ते से गुजर रहा था तो सोचा कि यहां का नजारा थोड़ा देख लूँ तो मेरे साथ आप लोग भी यहां का नजारा देखा चाहते हैं तो विडियो के आंग तक बने रहिए मां यहां का पूरा नजारा दिखाऊँगा तो बिना देरी के चलिए शुरू करते हैं चंद्रपूर मंदीर जाने का रास्ता है यहां से तो दिखें यहां से जाते हैं तो यह है रास्ता यही से पार होके धर जाते हैं और रास्ते में मार्केट लगा हुआ है तो सबसे पहले तो हम लोग इधर का नजारा देख लेते हैं पैसा है चंद्रपूर का नजारा तो सुरू कहाँ से करते हैं चलो यही से सुरू कर देते हैं यह है चंद्रपूर का फुल और यहां यह जो नदी है यह महा नदी है जो संद्रपूर में हमेशा पानी से भारी रहती है यहां का पानी साल भार समुद्र के जैसा नीला रहता है यहां नव भी है यहां नव बैठने के सौकेन लोग नव में बैठ के सायर भी कर सकते हैं वैसे यहां नव बहुत हया उधर भी है बाद मैं उसको दिखाऊंगा मैं तो दीखे कैसे पहले नजारा देख लिजिए पूरा समुद्र जैसा पानी ही पानी है कुछ लोग उधर नव में सैर कर रहे हैं देख लिजिए जूम कर देता हूँ यह बहुत अच्छा लग रहा हो गवर लोग को तो यहां अक्सर लोग पिकनिक मनाने के लिए आज आते हैं आज भी थोड़ा भीड भाड है गाड़ी सब है इधर का नजारा भी देख लिजिए इस प्रकार है मैं थोड़ उपर से दिखाऊंगा तो यह जो जगा है यह चारो तरफ से नदियों से घिरा हुआ है और यहां टापू जैसा बीच में जमीन है तो यहीं पर मंदिर सब बनाया गया है भीड भाड आज नहीं है इका दुक्का लोंग आये हुए हैं छुटियों के दिन बहुत भीड होता है totally यहां पार्किंग के लिए यहां प्रकोन कुन से गारी का कितने कितना रेट है देख सकते हैं माला रही भौजन बनाना वह खाना सकत माना है चलो मंदिर दिखा देता हूं बाहर से तो यह है मंदिर दर्सन कर लो जिसको जिसको दर्सन करना है मंदिर के बाहर पूरा इधर मार्केट लगा रहता है देख सकते हैं किसे दुकान लगे हुई है वरा दुकान लगे हुई है अधर समान यहां देखने को मिल सकता है इधर चस्मा स्वा किसी को लेना होतो ले सकते हैं अधर देखिए के तो हरे कमाल 15 रुप्यम मिल जाता है यह देखिए नाव में मस्त घूम रहे हैं यह है पुल अधर राइगड है इस पार बरसात में जब बाढ़ाती है तो यह पूरा डूप जाता है यहां का जमीन पूरा पानी की बाढ़ में और बाकी तो क्या दिखाऊं बस नाव में घूमने से मजा जाता लेकिन मैं तो अकेले आया हूँ कोई साथ में रहते तो मजा जाता यहने मैं दोस्तों के साथ आया रहता तो मजाता यहां चाट गुपशुप की दुकान भी लगी हुई है जिसको जिसको पसंद है राम से खा सकते हैं पुल के उपर से देखने पर ऐसा दिखता है यह है राइगड रोड इसी रोड में आगे राइगड है और इधर पीछे सेट देखेंगे तो इधर इस तर अंगड बस भी आ रही है सरंगर जा रही है तो ठीक है दोस्तो आज का बस वीडियो आया तो लेक लाइक जरूर कर देना यदि चैनल में नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तो ठीक है अगला वीडियो के लिए वेट कीजिए तब तक के लिए बाई बाई नमस्कार